हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का नालंदा इंस्टीट्यूट फॉर एक्सीलेंस में। आज का यह वीडियो Indian polity अर्थात भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था के प्रश्नों पर आधारित है, जो कि आपके आगामी 66th BPSC एवं अन्य सभी एग्जाम, चाहे वो UPPCS हो, SSC हो, RAILWAY हो, delhi police हो, सभी के लिए महत्वपूर्ण होगा। इस वीडियो में टोटल 25 क्वेश्चन दिए गए हैं, जिसका कट ऑफ 20 रखा गया है। आप अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, राज्य की विधान परिषद की अवधि कितने वर्षों का होता है? ए छः वर्ष, बी पाँच वर्ष, सी चार वर्ष, डी इसका विघटन नहीं होता है। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इसका विघटन नहीं होता है, क्योंकि विधान परिषद का एक तिहाई वन थर्ड मेंबर जो है हर एक एवरी टू इयर्स जो है वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं, अतः इसका विघटन नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वह भारतीय नागरिक राज्य की विधानसभा का सदस्य बन सकता है जिसकी आयु कम से कम, यानी विधानसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम जो आयु है वो क्या होना चाहिए? ए पच्चीस वर्ष का होना चाहिए, बी तीस वर्ष होना चाहिए, सी अठारह वर्ष होना चाहिए या डी इक्कीस वर्ष होना चाहिए। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन ए पच्चीस वर्ष, यानी विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए किसी भी व्यक्ति का मिनिमम आयु 25 ईयर होना चाहिए। अगला प्रश्न है, वह भारतीय नागरिक राज्य के विधान परिषद का सदस्य बन सकता है जिसकी आयु कम से कम ऑप्शन ए इक्कीस वर्ष हो, ऑप्शन बी पच्चीस वर्ष हो, सी तीस वर्ष हो, डी पैंतीस वर्ष हो। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए किसी भी व्यक्ति के मिनिमम जो आयु की रिक्वायरमेंट होती है वो तीस वर्ष होती है, अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन सी तीस वर्ष। अगला प्रश्न है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? ए राज्यपाल, बी मुख्यमंत्री, सी राज्य विधान परिषद के अध्यक्ष, डी राज्य विधानसभा के अध्यक्ष। कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय राज्य विधानसभा के अध्यक्ष करता है, अतः इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। वहीं अगर सेंटर में पूछता, वहीं अगर पार्लियामेंट में पूछता तो आपका लोकसभा अध्यक्ष होता। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्यपाल अपना इस्तीफा सौंपता है ए मुख्यमंत्री को, बी प्रधानमंत्री को, सी देश के गृह मंत्री को, डी राष्ट्रपति को। राज्यपाल अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को सौंपता है, अतः इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राष्ट्रपति।
अगला प्रश्न है, राज्य के राज्यपाल को उसके पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? ए मुख्यमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी पूर्व राज्यपाल, डी राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। राज्य के राज्यपाल को उसके पद एवं गोपनीयता की शपथ राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं और अगर मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो जो सीनियर मोस्ट जजेस होंगे राज्य के हाईकोर्ट में, वही उनको शपथ दिलाते हैं। अतः इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। अगला प्रश्न है, बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा किस अनुच्छेद से प्रदत्त है? ए अनुच्छेद पंद्रह, बी अनुच्छेद सत्रह, सी अनुच्छेद इक्कीस, डी अनुच्छेद बाईस। संविधान के अनुच्छेद बाईस में कुछ दशाओं में यानी कुछ कंडीशंस में गिरफ्तारी और विरोध से संरक्षण प्रदान दिया गया है। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन डी अनुच्छेद बाईस। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए। ए नब्बे दिनों में, बी छः माह में, सी नौ माह में, डी एक वर्ष में। संविधान के अनुच्छेद बासठ सब क्लॉज वन के अनुसार राष्ट्रपति की जो पदावधि के समाप्त होने से पूर्व ही इनका जो चुनाव है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। लेकिन अगर किसी कारणवश नहीं हुआ है तो मैक्सिमम जो है वो छः वर्ष के अंदर, छः वर्ष बीतने से पहले ही राष्ट्रपति का चुनाव हो जाना चाहिए। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी छह माह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियमित करने के लिए सक्षम है? यानी आपके जो सिटीजनशिप है उससे संबंधित नियम बनाने के लिए किसके पास पावर है? ए चुनाव आयोग, बी राष्ट्रपति, सी संसद एवं राज्य की विधानसभा में सम्मिलित के सम्मिलित रूप से, डी संसद को। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन डी संसद। भारतीय संविधान के अनुच्छेद ग्यारह में यह स्पष्ट किया गया है कि संसद को नागरिकता के बारे में कानून बनाने की संपूर्ण शक्ति होगी। अगला प्रश्न है, उपराष्ट्रपति को उसके पद से निम्नलिखित में से किसके प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है? A Rajya Sabha, B Lok Sabha, C cabinet, D मंत्रिपरिषद। संविधान के अनुच्छेद सड़सठ सब क्लॉज ख के अनुसार उपराष्ट्रपति को राज्य परिषद अथवा राज्यसभा यानी काउंसिल ऑफ स्टेट को ऐसे प्रस्ताव पारित कर हटाया जा सकता है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन ए राज्यसभा।
अगला प्रश्न है, आपात उपबंध का प्रबंध भारत के संविधान के किस भाग में किया गया है? ए भाग थ्री, बी भाग पाँच, सी भाग नाइन, डी भाग एटीन। आपात उपबंध का जो प्रावधान है संविधान के भाग 18 में किया गया है, अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन डी भाग 18। अगला प्रश्न है, शब्द धर्मनिरपेक्ष भारत के संविधान के प्रस्तावना में किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है? ए पच्चीसवें संशोधन के द्वारा, बी बयालीसवें संशोधन के द्वारा, सी चौवालीसवें संशोधन के द्वारा, डी बावनवें संशोधन के द्वारा। संविधान संशोधन 1976 यानी बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा इसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष एवं अखंडता शब्द जोड़ा गया था। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी बयालीसवां संविधान संशोधन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? ए मूल अधिकार, बी राज्य के नीति निर्देशक तत्व, सी संविधान की उद्देश्य का, डी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। भारतीय संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहते हैं। अतः इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संविधान की उद्देशिका। अगला प्रश्न है, किस संशोधन के द्वारा संपत्ति का अधिकार समाप्त किया गया? ए चौबीसवें, बी चौवालीसवें, सी पच्चीसवें, डी बयालीसवें। इस प्रश्न का सही आंसर होगा भारतीय संविधान के चौवालीसवें संशोधन अधिनियम के द्वारा संपत्ति के अधिकार को रद्द कर दिया गया और अब संपत्ति का अधिकार केवल एक कानूनी अधिकार रह गया। यानी इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी चौवालीसवें संविधान संशोधन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी। ए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा, बी डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा, C doctor B R Ambedkar के द्वारा, डी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी, जिसकी अध्यक्षता अस्थायी रूप से डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था। 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया था। चूंकि इस प्रश्न में संविधान के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की बात कर रहा है, अतः इस प्रश्न में जो सही आंसर होगा वो होगा option B doctor Sachchidanand Sinha. अगला प्रश्न है, न्यायिक पुनरावलोकन प्रचलित है, यानी जुडिशियल रिव्यू। न्यायिक पुनरावलोकन को हम जुडिशियल रिव्यू कहते हैं। तो ये प्रचलित है ए केवल भारत में, बी केवल यूके में, सी केवल यूएसए में, डी भारत और यूएसए दोनों में। न्यायिक पुनरावलोकन का जो कंसेप्ट है इंडिया में संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से लिया गया है, अतः यह इंडिया और यूएसए दोनों में प्रचलित है। अतः इसका उत्तर ऑप्शन डी सही होगा, इंडिया और यूएसए दोनों में।
अगला प्रश्न है, भारतीय राजव्यवस्था में निम्नलिखित में सर्वोच्च कौन है? ए सर्वोच्च न्यायालय, बी संविधान, सी संसद, डी धर्म। भारतीय राजव्यवस्था में सर्वोच्च जो है वो संविधान है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी संविधान। अगला प्रश्न है, सूचना का अधिकार कब पारित हुआ? ए 2001 में, बी 2004 में, सी 2005 में, डी 2002 में। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत प्रत्येक नागरिक को यह अधिकार है कि वह सार्वजनिक संस्थानों से आवश्यक सूचना मांग सके और न मिलने पर अपील कर सके। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा सूचना का अधिकार 2005 में पारित हुआ, यानी ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन संसद का भाग नहीं है? ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी लोकसभा, डी राज्यसभा। भारत के संविधान के भाग पाँच के अनुच्छेद 79 में जो प्रावधान किया है उसके अनुसार संघ के लिए एक सांसद होगा जो कि राष्ट्रपति, राज्यसभा एवं लोकसभा से मिलकर बनता है। यानी संसद में जो होते हैं वो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, ये तीनों के कंपोजिशन से होता है। अतः इस प्रश्न में पूछा है संसद का भाग नहीं है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के किसी राज्य की सर्वप्रथम महिला राज्यपाल बनी थी? A Sarojini Naidu, B Sucheta Kripalani, C Indira Gandhi, D Vijayalakshmi Pandit. Sarojini Naidu Bharat की प्रथम महिला है जिन्हें राज्यपाल पद पर मनोनीत किया गया है। वह अगस्त 15 1947 से 1 मार्च 1949 तक उत्तर प्रदेश की राज्यपाल रही थी। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन ए सरोजिनी नायडू। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? ए अनुच्छेद 16, बी अनुच्छेद 17, सी अनुच्छेद 18, डी अनुच्छेद 15। अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता यानी अनटचेबिलिटी को वर्णन किया गया है। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी अनुच्छेद 17। अगला प्रश्न है, मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के सदस्यों की संख्या होनी चाहिए। ए 30, बी 40, सी 50, डी 60। लोकसभा के प्रक्रिया एवं संचालन संबंधी नियमों के तहत मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के कम से कम 50 सदस्यों का समर्थन आवश्यक है। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन सी 50। अगला प्रश्न है, भारत का संविधान अंगीकृत एवं अधिनियमित यानी रेगुलेट हुआ था एक जनवरी जनवरी 26, 1950 को, बी फरवरी 11, 1948 को, सी नवंबर 26, 1949 को, डी उपयुक्त में से किसी तिथि को नहीं। भारतीय संविधान को जो अडॉप्ट किया गया था वो नवंबर 26, 1949 को किया गया था। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन सी 26 नवंबर 1946।
अगला प्रश्न है, bihar के किस विधानसभा के लिए अक्टूबर नवंबर 2020 में चुनाव हुए? यानी अभी जो हाल ही में bihar में अक्टूबर नवंबर 2020 में चुनाव संपन्न हुए, वो bihar विधानसभा की कौन सी नंबर की थी? पंद्रहवीं, चौदहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं। इस बार का जो इलेक्शन हुआ वो सत्रहवीं विधानसभा के लिए इलेक्शन हुआ था। अतः इस प्रश्न का सही आंसर होगा सत्रहवीं विधानसभा। अगला प्रश्न है, अक्टूबर नवंबर 2020 के bihar विधानसभा चुनाव कितने चरणों में संपन्न हुआ? ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी तीन चरण। फर्स्ट चरण जो हुआ था वो 28 अक्टूबर को हुआ था और वो 71 सीट के लिए हुआ था। वहीं अगर हम द्वितीय चरण की बात करें तो वो 3 नवंबर को हुआ था और वो 94 सीट के लिए हुआ था। वहीं अगर तृतीय चरण की बात करें तो 7 नवंबर को हुआ था और उसमें 78 सीटों के लिए हुआ था। जैसा कि आपको मालूम है टोटल 243 सीट है bihar विधानसभा के। आज के इस वीडियो में इतना ही। आप अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। Thank you.